हम स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा कस्टमाइजेशन। ठीक है जी, Excel को कस्टमाइज करना। उससे पहले शॉर्टकट्स के बारे में बताना चाहूँगा, Excel में क्या क्या शॉर्टकट्स यूज होते हैं। तो सबसे पहले जो हमें शॉर्टकट्स जानने होते हैं वो कैसे जानने होते हैं कि या तो आप किसी भी ऑप्शन पे आप लेके जाएंगे तो यहाँ पे स्क्रीन टिप दिखाता है, जैसे कि ये इटैलिक दिखा रहा है कंट्रोल आई, बोल्ड पे कंट्रोल भी दिखा रहा है। ठीक है जी, इसी तरह से कुछ आपको ये शॉर्टकट्स इंस्टेंटली बता देता है। तो बट इसके अलावा और कोई शॉर्टकट्स हो तो कैसे लगाया जाए, जैसे कि मुझे बोल्ड बॉर्डर करने हैं और ऑल बॉर्डर्स अप्लाई करना है, यहाँ से इधर सिलेक्ट करके ऑल बॉर्डर्स, तो क्या इसके लिए कोई शॉर्टकट है हमारे पास? तो जवाब है, है इसके लिए शॉर्टकट्स। इसके लिए हम शॉर्टकट्स के लिए क्या करते हैं, हमारे कीबोर्ड पे ऑल्ट का बटन होता है। ऑल्ट का बटन जब प्रेस करते हैं हम, एक बार बस प्रेस करके छोड़ना है, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आपके कुछ कीवर्ड्स आपके सामने आ जाएंगे। जैसे होम के नीचे एच आ रहा है, इंसर्ट के नीचे एन आ रहा है, पेज लेआउट के नीचे पी आ रहा है, ऑफिस बटन के ऊपर एफ आ रहा है। इस तरह से आपके कुछ कीवर्ड्स आ जाते हैं। अब हमने जाना था इस बॉर्डर्स पे, तो उससे पहले हमें होम टैब में घुसना पड़ेगा। तो ये कीवर्ड्स हैं, जब आप इनको क्लिक लिखेंगे कीबोर्ड से, मैंने होम के लिए एच दबाया तो उस टैब के अंदर बाकी सारे कीवर्ड आपके ओपन हो जाएंगे। ठीक है जी। अब बॉर्डर के लिए नीचे देखें तो बी इसी तरह से इधर आ रहा है, तो मैं बी दबा देता हूँ, बी आ गया। बी जैसे किया मैंने, दबा दिया, छोड़ दिया। अब यहाँ पे मेरे बाकी और कीवर्ड्स आ गए। तो ऑल बॉर्डर्स के लिए आ रहा है मेरे पास ए, तो ए दबाऊंगा तो ऑल बॉर्डर्स अप्लाई हो जाएंगे। जैसे मुझे यहाँ पे ऑल बॉर्डर्स करने हैं तो मैंने क्या करना है, ऑल्ट एच बी ए। ठीक है जी। इसी तरह से मान लीजिए मर्ज एंड सेंटर करना है, यहाँ मैंने सिलेक्ट कर लिया, मैंने दबाया ऑल्ट, होम में जाना पड़ेगा, एच, मर्ज एंड सेंटर के लिए एम बता रहा है एम, और मर्ज एंड सेंटर इस ऑप्शन के लिए सी। ठीक है जी। अनमर्ज के लिए है ऑल्ट एच एम यू। सब कुछ आपको लिखा लिखाया इसमें दिखाई दे जाता है। तो क्या करेंगे, इसी तरह से मान लीजिए आपको data में जाके फिल्टर लगाना है आप दूसरे टैब पे, तो उन्हीं को फॉलो करेंगे हम खाली। मान लीजिए यहाँ मुझे फिल्टर लगाना है ऊपर, तो क्या है कि ऑल्ट data के लिए ए और फिल्टर के लिए क्या दिखा रहा है टी, तो ऑल्ट ए टी फिल्टर का शॉर्टकट हो गया। ठीक है जी। तो इस तरह से आप अपना ऑल्ट की से शॉर्टकट्स चला सकते हैं। ठीक है जी। मान लीजिए प्रिंट प्रीव्यू करना होता है आपने, तो कहाँ होता है, फाइल बटन में जाते हैं, फिर ये प्रिंट के ऑप्शन पे आते हैं और इस एरो पे जाते हैं, तो ये प्रिंट प्रीव्यू का ऑप्शन आता है। ठीक है जी। इस ऑप्शन के लिए क्या करना, ऑल्ट ऑफिस बटन में क्या दिखा रहा है, एफ एफ, then ये एरो सा जो प्रिंट के सामने दिखा रहा है उसके आगे दिखा रहा है डब्ल्यू, then print preview के लिए क्या दिखा रहा है, we, print preview आ गया। ठीक है जी। तो इस तरह से हम लोग अपना शॉर्टकट्स को हैंडल करते हैं। अब एक और तरह के शॉर्टकट्स होते हैं, जैसे कि आपने यूज किया होगा ये फॉर्मेट सेल का डायलॉग बॉक्स है जो जो कि आपका होम में यहाँ पे एरो बटन है, इसको दबाने से भी आता है, राइट क्लिक करने से भी आता है फॉर्मेट सेल का ऑप्शन, और इसका शॉर्टकट कंट्रोल वन भी है, कंट्रोल वन से भी आपका ये आता है। ठीक है जी। तो इस अब ये इसको कहते हैं डायलॉग बॉक्स, ये जो अलग से खुल के आता है ये डायलॉग बॉक्सेस होते हैं अपने। अब इनको कैसे हैंडल करना है, मान लीजिए इसमें टैब्स पड़े हैं, टैब नेविगेशन करनी है, क्या दबाएंगे आप, टैब का बटन दबाएंगे, शिफ्ट के साथ टैब का बटन दबाएंगे, शिफ्ट दबा के रखना है यहाँ पे और एक एक करके टैब का बटन दबाएंगे, सॉरी कंट्रोल के साथ कंट्रोल का बटन दबाएंगे तो टैब, ठीक है, एक एक आगे बढ़ेगा। कंट्रोल के साथ शिफ्ट भी दबा लेंगे तब टैब दबाएंगे तो रिवर्स ऑर्डर में आएगा। ठीक है जी। हर एक टैब हमारा अलग अलग खुल रहा है। मान लीजिए अलाइनमेंट पे आ गया, अब मुझे इस यहाँ के ऑप्शन access करने हैं, जैसे मान लीजिए मुझे रैप टेक्स्ट करना है, तो रैप टेक्स्ट यहाँ तक कैसे आऊंगा? एक तरीका है कि जब आप टैब दबाते हैं, सिर्फ टैब खाली, तो ये एक एक करके ऑप्शन पे हाईलाइट करता है और आता है। ठीक है जी। शिफ्ट टैब से रिवर्स में जाता है। ठीक है जी। कंट्रोल टैब ऊपर की टैब नेविगेशन के लिए, सिंगल टैब जो है अंदर की नेविगेशन के लिए। ठीक है जी। उसके अलावा एक और चीज होती है, आप देखेंगे कि हर एक ऑप्शन के नीचे अंडरलाइन, एक अंडरलाइंड कैरेक्टर है, जैसे रैप टेक्स्ट में डब्ल्यू है, श्रिंक टू फिट में के है। तो ये बेसिकली हिंट होता है आपके शॉर्टकट के लिए। और ये शॉर्टकट कैसे चलते हैं, इसमें आपको ऑल्ट का बटन दबा के रखना पड़ता है, फिर की प्रेस करनी पड़ती है। हमारे ऊपर वाले में जब हमने वो ऑल बॉर्डर्स और मर्ज सेंटर अप्लाई किया था, उसमें ऑल्ट का बटन दबा के छोड़ दिया था। यहाँ पे आपको दबा के रखना है। तो ऑल्ट का बटन दबा के रखते हुए जैसे श्रिंक टू फिट करना चाहता हूँ तो के अंडरलाइन कैरेक्टर है, तो मैंने ऑल्ट दबा के रखते हुए के दबाया तो ये एक्टिवेट हो गया। ठीक है जी। अब मान लीजिए हॉरिजॉन्टल में जाना है टेक्स्ट अलाइनमेंट, तो एच के नीचे यही साइन है, तो ऑल्ट दबा के रखते हुए एच दबाया, ये ऑप्शन खुल गया। लिस्ट बॉक्स को कैसे access करते हैं, इसको कहते हैं कॉम्बो बॉक्स कहते हैं, जो इस तरह से ड्रॉप डाउन खुलती है इसको कॉम्बो बॉक्स कहते हैं। इनमें से कोई भी ऑप्शन आपको शॉर्टकट से अगर access करना है तो उसका पहला कैरेक्टर आपको दबाना पड़ेगा, यानी कि जैसे फिल है उसके लिए एफ, एफ, ठीक है जी। अब मान लीजिए सेंटर के लिए सी है, हाँ जी, अब बार बार सी दबाएंगे तो उसमें जितने भी सी वाले कैरेक्टर होंगे आपस में स्विच करेगा ये, ठीक है जी। तो जो भी आए एंटर का बटन प्रेस करके आप इनको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है जी। अब उसके बाद आपको ओके करना है, तो ओके करने के लिए आपको पता है कि यहाँ पे एक ग्रीन एरिया दिख रही है, इसका मतलब कि जब आप एंटर का बटन दबाएंगे तो ये वाला ऑप्शन आपका ओके हो जाएगा। तो जैसे एंटर का बटन दबाएंगे तो वो ओके हो गया, रैप टेक्स्ट करके आ गया। और मान लीजिए कैंसिल करना है तो एस्केप का बटन दबा सकते हैं कीबोर्ड से, जिसमें वो कैंसिल हो जाता है, वो Command अप्लाई नहीं होती जो भी आपने दिया। इसी तरह से आपके प्रिंट प्रीव्यू में पेज सेटअप का डायलॉग बॉक्स खुलता है। इसका जो शॉर्टकट है ऑल्ट एस है, जो कि दो हज़ार तीन वाले वर्जन का शॉर्टकट है इसका। इसका जो शॉर्टकट है ऑल्ट पी एस पी, इस तरह से। तो ऑल्ट एस मुझे याद रहता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। पुराने शॉर्टकट में यूज यूज करता आ रहा हूँ, तो इन शॉर्टकट को इसमें पूरी तरह खत्म नहीं किया गया था, कुछ अभी भी चलते हैं, ठीक है। इसको भी वैसे ही करेंगे जैसे लैंडस्केप करना है, ऑल्ट दबा के एल दबाया लैंडस्केप हो गया। फिर टू वन करना है, ऑल्ट दबा के एफ दबाया, ठीक है जी, दबा के रखते हुए फिर एंटर कर दिया, ओके हो गया, ये आ गया मेरा। अब यहाँ से बाहर निकलना है तो या तो ऑल्ट पी सी करूं या फिर एस्केप के बटन से भी बाहर आ सकता हूं।
तो इस तरह से हम शॉर्टकट इसमें Excel में यूज करते हैं डायलॉग बॉक्सेस की फॉर्म में ऑल्ट की के साथ। इसके साथ आप चाहेंगे कि मान लीजिए आपको एक लिस्ट मिल जाए जिससे आपको पता पड़े कि कैसे डायलॉग्स का access किया जाता है या कोई कंट्रोल की के साथ कितने शॉर्टकट है, आप एक लिस्ट चाहते हैं तो अपने कीबोर्ड से एफ वन का बटन दबाएं। एफ वन का बटन हेल्प के लिए होता है। इसमें डालेंगे कीबोर्ड शॉर्टकट, ठीक है जी। सर्च करेंगे तो Excel shortcut and function key का ऑप्शन आ जाएगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे शॉर्टकट मिल जाएंगे। कंट्रोल शिफ्ट के साथ क्या है, देखिए हाइड एंड हाइड रो के लिए, ठीक है जी। Applies the outline border to selected cell, control shift and दबाएंगे तो removes the outline border, control shift underscore दबाएंगे तो, ठीक है जी। यहाँ बॉर्डर लगाना है तो कंट्रोल शिफ्ट एंड था, ठीक है जी। आउटलाइन बॉर्डर हटाना है तो कंट्रोल शिफ्ट अंडरस्कोर था, हट गया। तो इस तरह की आपको पूरी लिस्ट इसमें मिल जाती है Excel हेल्प में, जिसको आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। जितना याद हो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है जी। इस तरह से लिस्ट आपको मिल जाएगी पूरी पूरी, जो भी शॉर्टकट चलते हैं। इसी तरह से जो शॉर्टकट्स हमने इसमें पढ़े हैं Excel के लिए, आपकी विंडो को बदले काफी टाइम हो गया है, इनको भी एक बार अपडेट कर लीजिए। डेस्कटॉप पे जाके एफ वन दबाइए और यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट कर दीजिए, तो आपके कीबोर्ड शॉर्टकट्स करके आ जाएगा इसमें भी, और इसमें जितनी तरह के शॉर्टकट होंगे वो आपको पता पड़ जाएंगे। जनरल शॉर्टकट कौन कौन से आपके विंडोज में चलते हैं, डायलॉग बॉक्सेस के शॉर्टकट जो मैंने आपको बताए, ठीक है जी। विंडो लोगो की के शॉर्टकट देखने वाले हैं, क्योंकि पहले हम विंडो डी वगैरह करते थे, आजकल काफी बढ़ चुके हैं, आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे हैं, ठीक है जी। तो आपको शॉर्टकट्स की पूरी लिस्ट मिल जाती है। इसके अलावा एक चीज और है शॉर्टकट्स में इतना ही, Excel की शुरुआत करने से पहले हमें इसकी लिमिट्स को जानना होगा कि Excel में हर चीज की लिमिट कितनी होती है। तो हम क्या करेंगे, वापस एफ वन पे जाएंगे और लिमिट्स करके डालेंगे, तो Excel स्पेसिफिकेशन एंड लिमिट्स आपके सामने आ जाएगा। इसमें क्या है कि एक छोटी छोटी थोड़ी सी जानकारी दी गई है कि वर्कशीट का साइज कितना हो सकता है, कॉलम की विड्थ कितनी हो सकती है, रो की हाइट कितनी हो सकती है, इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। फिल्टर ड्रॉप डाउन में कितने कैरेक्टर हो सकते हैं, ठीक है जी, कितनी लिस्ट हो सकती है, दस हजार के करीब बता रहा है। तो इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके लिए रेडिली अवेलेबल है। ये इंफॉर्मेशन हो सकता है अभी आपके काम ना आए, बट जब आप वीबीए की तरफ बढ़ेंगे तो ये चीज़ें आपके बहुत काम आने वाली है, क्योंकि Excel में आपको सब कुछ दिख रहा है, आप लिमिटेड यूज करेंगे, पर वीबीए अनलिमिटेड होता है, उसको जब तक आप रोके ना तब तक वो चलता रहता है। तो उसमें आपको लिमिट्स का जानना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो आपको एक रेफरेंस के तौर पे बता रहा हूँ, ये नहीं बता रहा कि आपको रट लेना है उन्हें, कभी ज़रूरत पड़ी तो कहाँ देखेंगे वो बता। ठीक है, इसके बाद देखते हैं Excel को कस्टमाइज कैसे किया जाता है। कस्टमाइजेशन का मतलब है कि मुझे अपने काम के हिसाब से इसको थोड़ा सा सेट करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि शीट्स जो इसमें छह शीट दिखा रहा है, जबकि मोस्टली में तीन होती है। यहाँ पे फॉन्ट देखेंगे एरियल दिखा रहा है, बारह का साइज दिखा रहा है, मोस्टली में कैलिबरी और दस या ग्यारह का साइज होता है। तो इन सब सेटिंग को बाय डिफॉल्ट कैसे करना है, ये मेरे पास ब्लैक कलर का दिखा रहा है Excel का, मोस्टली पे आप सिल्वर कलर या ब्लू कलर का मिलेगा। ठीक है, तो इन सब चीजों को कस्टमाइज कर सकते हैं। और कई जो एरर्स आती हैं अपनी Excel में, कोई बार कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा होता कहाँ है, वो सब कैसे लाते हैं, वापस लाते हैं, कोई डिसेबल हो गया तो इनेबल डिसेबल करने के बारे में हम आज के सेशन में देखेंगे शॉर्ट कस्टमाइजेशन। तो Excel कस्टमाइज जो होता है, तो ऑफिस बटन देख रहे हैं आप, इस पर क्लिक करेंगे, Excel ऑप्शंस, Excel ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का एक डायलॉग बॉक्स आ जाता है अपने आपके सामने, जिसमें अलग अलग कैटेगरी है, popular, formula, proofing, save, advance, customize, add in, trust center. तो इनके बारे में बताता हूँ, इनकी जरूरत आपको एक बार वैसे ब्रीफ में देख लें। ठीक है जी, एक ऑप्शन आया था इस Excel में, जब हम टाइप करते हैं और कोई टेक्स्ट सिलेक्ट कर लेते हैं किसी सेल में, तो एक छोटी सी टूल बार ये उभर के आती है जो आपको उसी जगह पे एडिट करने की फैसिलिटी देती है कि आप इसका फॉन्ट बदलना चाहें या साइज बदलना चाहें। तो मान लीजिए किसी तरह से ये आपकी नहीं आ रही है, मिनी टूल बार अपीयर नहीं हो रही है, इसे मिनी टूल बार कहते हैं। तो प्रॉब्लम यहाँ होती है, कई बार क्या होता है कि ये गलती से अनचेक हो गया। ठीक है जी, अब आप यहाँ पे जब सिलेक्ट कर रहे हैं तो कोई टूल बार नहीं दिखा रहा है, तो ये यहाँ से Excel ऑप्शन से में पॉपुलर में यहाँ से इनेबल डिसेबल होती है। ठीक है जी, नेक्स्ट ऑप्शन क्या है कि जैसे मैं किसी सेल पे जा रहा हूँ, किसी को सिलेक्ट किया मैंने, कलर पे ले जा रहा हूँ, अभी मैंने क्लिक नहीं किया है पर ये मुझे इंस्टेंट चेंजेस दिखा रहा है। ठीक है जी, जैसे ही माउस ले जा रहा हूँ। इस ऑप्शन को कहते हैं लाइव प्रीव्यू, कि मतलब अप्लाई करने पर आपको कैसा लगेगा, किस तरह से data दिखेगा, उसका एक प्रीव्यू टाइप का होता है। ठीक है जी, कई बार ये ऑप्शन नहीं आ रहा होता, नहीं हो रहा होता, तो उसमें क्या है, ये दूसरा वाला जो है आपका ऑफ होता है। ठीक है जी, आप जाऊंगा तो मुझे कोई प्रीव्यू नहीं दिखाएगा, मतलब कोई भी चेंजेस नहीं दिखा रहा। ठीक है जी, तो ये प्रीव्यू जो है ऑफ हो जाता है। उसी तरह से आप मेरे पैनल में देख रहे होंगे यहाँ पे मेरे पास काफी सारे टैब्स हैं। इसके अलावा मेरे पास एक डेवलपर टैब है। डेवलपर टैब मैक्रो के लिए यूज होता है और यूजर फॉर्म्स के लिए यूज होता है, फॉर्म कंट्रोल्स वगैरह इसमें होते हैं। तो ये आपके में बाय डिफॉल्ट अपीयर नहीं होता है। तो इसको अपीयर करने के लिए क्या करना है, Excel ऑप्शंस में जाके शो डेवलपर टैब पे क्लिक कर देना है, ओके करेंगे तो आपके पास भी ये डेवलपर ऑप्शंस आ जाएंगे। इसके अलावा जो मैंने बताया कि आपको डिफॉल्ट सेट करने हैं, फॉन्ट, फॉन्ट साइज या शीट्स, मैं कह रहा था छह है यहाँ, तो ये आपको सेट करना है।
हाँ।
तो आप यहाँ से ये एरियल, इनका साइज, व्यू कौन सा रहेगा, पेज लेआउट या नॉर्मल व्यू, शीट्स दो सौ पच्चीस सेट कर, जो भी यहाँ चेंजेस कर देंगे वो कोई भी Excel फाइल खोलेंगे उन सब पे एप्लीकेबल, पूरी एप्लीकेशन पे एप्लीकेबल हो जाता है। ठीक है जी। Then उसके बाद मैंने कलर मोड के बारे में बताया था कि जैसे मेरा ब्लैक आ रहा है तो कलर मोड भी हमारे पास होते हैं यहाँ पे, ब्लैक, ब्लू, सिल्वर। अब मैं ब्लू सिलेक्ट कर लेता हूँ तो ये ब्लू कलर का हो गया। ठीक है। दूसरा स्क्रीन टिप स्टाइल के बारे में बताया था, जैसे शॉर्टकट आइडेंटिफिकेशन के लिए। बट कई बार क्या होता है स्क्रीन टिप ही नहीं आ रही, या स्क्रीन टिप आ रही है उस पर डिस्क्रिप्शन नहीं आ रही है। तो ये तीन description in screen tip, don't show features description in screen tip, don't show screen tip. तो जो ऑप्शन सिलेक्ट सिलेक्टेड होगा ये वैसा बिहेव करेगा। ठीक है जी। एक चीज आपने देखी होगी, मैं कोई भी जैसे मंथ के नाम डालता हूँ और इसको यहाँ ड्रैग कर सकता हूँ, जनवरी फरवरी आ गया। इसी तरह मंडे ट्यूसडे डालता हूँ, मंडे ट्यूसडे को ड्रैग कर सकता हूँ, अलग अलग डेज के नाम आ जाते हैं।
तो ये बेसिकली ऑप्शन होते कहाँ हैं? अब यहाँ पे देखिए एक अनयूजुअल सी चीज, जब मैं अपना नाम डालता हूँ और इसको ड्रैग करता हूँ तो यहाँ पे और भी कई नाम आ जा रहे हैं। ठीक है जी, कोई सिटी डाल लेता हूँ, जैसे कि मैं रोज क्या करता हूँ, data बनाने के लिए इनका यूज करता हूँ, तो मैंने इनको बाय डिफॉल्ट सेट कर दिया है कि उनमें से कोई भी नाम डालूं, एक लिस्ट इसको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दी है, जैसे इस लिस्ट में से कोई भी नाम आए बाकी का data यहाँ ड्रैगिंग में ला दे। यही सेम इनके साथ होता है, बट इन दोनों में फर्क ये है कि इनको मैंने फीड किया है और ये Excel में ऑलरेडी फीडेड है। कहाँ से होता है, कौन सा ऑप्शन है? Excel ऑप्शंस में जाएंगे, एडिट कस्टम लिस्ट का ऑप्शन है। ठीक है जी, यहाँ पे पहले जो ऊपर के चार ऑप्शन है, संडे, मंडे, जनवरी, फरवरी, ये फिक्स्ड रहते हैं, तो यहाँ पे डिसेबल भी दिखाता है, इसमें कोई चेंज नहीं कर सकते। बाकी के कोई भी लिस्ट बना के मैं इसमें ऐड कर सकता हूँ। अगर मेरी कोई लिस्ट बाहर पड़ी है तो मैं यहाँ से इंपोर्ट भी कर सकता हूँ, किसी फाइल में से ऐसे सिलेक्ट करके इंपोर्ट कर सकता हूँ, तो ये data यहाँ पे आ जाएगा। ऐड करूंगा, यहाँ पे लिस्ट में चला जाएगा। ठीक है जी, और वहाँ लिस्ट ऐड आना करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, कोई भी उनको डालेंगे तो वो आपका इस तरह से लिस्ट बन जाएगा। ठीक है जी, इनको मैंने ऐड किया। तो कस्टम लिस्ट आप जो डेली लिस्ट कोई किसी तरह की यूज करते हैं, बनानी पड़ती है बार बार, तो ऐसी कोई लिस्ट फीड कर सकते हो। अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, formula. ठीक है जी, कई बार क्या होता है कि आपने फॉर्मूले लगा दिए यहाँ पे, यहाँ पे मैं कुछ डाल देता हूँ नंबर्स वगैरह, और यहाँ नीचे मैंने एक सम का formula लगा दिया। ठीक है जी, अब यहाँ चेंज कर रहा हूँ, चेंज हो रहा है। कई बार क्या होता है कि चेंज नहीं होता है उसी टाइम। चेंज क्यों नहीं होता है, क्या प्रॉब्लम होती है? कई बार ये formula के अंदर जो कैलकुलेशन है ना, वो मैनुअल में हो जाता है, मैनुअल। अब जब ये मैनुअल मोड में होगा तो जब आप इसको बदलेंगे तो यहाँ पे रिजल्ट नहीं दिखाएगा। हाँ, अगर एफ नाइन दबा देंगे कीबोर्ड से तो रिजल्ट दिखा देंगे। प्रॉब्लम क्या होती है, ये ऑप्शन आपके यहाँ भी अवेलेबल होते हैं formula टैब में, ये कैलकुलेशन ऑप्शन, ऑटोमेटिक और manual, automatic except data tables. तो data टेबल्स कुछ एक कॉन्सेप्ट है जिसको बाद में बताएंगे आपको। ऑटोमेटिक मैनुअल दो मोड मान के चले हैं। जब मैनुअल में होता है तो ये ऑटोमेटिक रिजल्ट नहीं देता आपको। ऑटोमेटिक रिजल्ट के लिए आपको ऑटोमेटिक पे ही कैलकुलेशन मोड सेट होना चाहिए, ठीक है, ताकि हमें इंस्टेंट चेंजेस यहाँ पे दिखा दे। मैनुअल मोड में आपको कैलकुलेट करना पड़ता है, जिसके लिए आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है कैलकुलेट now का, जिसका शॉर्टकट है एफ नाइन।
ठीक है, इसको कई लोग जानबूझ के भी ऑफ करते हैं। मान लीजिए एक ही शीट पे आपके पंद्रह बीस हजार फॉर्मूले लगे हैं और कंप्यूटर क्या है कि उनको कैलकुलेशन के लिए, हर formula कैलकुलेशन के लिए कुछ समय लेता है, तो एक एक मिली सेकेंड भी अगर वो ले रहा है तो कई हजारों फॉर्मूले कई बार मिनटों ले जाते हैं कैलकुलेशन करने में। मोस्टली वीबीए कोड्स के साथ ज्यादा होता है। तो क्या कराते हैं हम, वीबीए कोड चलाते वक्त उन कैलकुलेशंस को ऑफ करा देते हैं और फिर से ऑन करा देते हैं। ठीक है, तो कहने का मतलब यह है कि कई बार आप कोई मैक्रो चलाएं अपनी शीट पे तो मैक्रो भी कई बार ऑफ कर जाते हैं, इनको मैनुअल मोड पे सेट कर जाते हैं। तो हमें ये पता होना चाहिए कि इसका कैलकुलेशन मोड कहाँ से ठीक किया जाता है। ठीक है जी, ये है enable iterative calculation. Iterative calculation क्या होती है, जस्ट लाइक LOOP तरह की। आपने सर्कुलर रेफरेंस की एरर देखी होगी इसमें Excel में। सर्कुलर रेफरेंस क्या करता है, रेफरेंसेस क्या होते हैं पहले तो, जैसे कि हम मेरे को यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है तो इस सेल का जो एड्रेस है वो है ए वन। ए वन का मतलब है कॉलम ए, वन का मतलब है रो, फर्स्ट रो। तो उसका इंटरसेक्टिंग पॉइंट जैसे बी सिक्स, बी कॉलम और सिक्स रो, इंटरसेक्टिंग पॉइंट वो होगा जहां पे हमारी वैल्यू स्टोर होगी और इसके ऊपर इसका नाम लिखा था, इनको रेफरेंस बोलते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे इक्वल टू ए वन लिखूं तो उसका मतलब है कि मैं ए वन के कॉलम में जो वैल्यू है उसको कॉल कर रहा हूँ। ठीक है, इसी तरह से बी सिक्स लिखूं तो बी सिक्स में जो वैल्यू है उसको कॉल कर रहा हूँ, या ऐसा रेफरेंस मार्क भी आपको दिखाता है। ठीक है, तो इन रेफरेंसेस में क्या होता है, कई बार ये अपने आप में ही उलझ जाते हैं। कैसे कि जैसे मैं ऊपर एक दे देता हूँ कि दस प्लस कर दो नीचे वाले में, अभी तो ठीक है। अब नीचे वाले को कह देता हूँ कि दस प्लस कर दो ऊपर वाले में। अब ये धर्म संकट में पड़ गया कि किसको क्या करूँ, क्योंकि ऊपर वाला कह रहा है नीचे में प्लस करके रिजल्ट दिखाओ और नीचे वाला कह रहा है नीचे में प्लस करके रिजल्ट, ऊपर वाले में प्लस करके रिजल्ट दिखाओ। तो करेगा कैसे आपस में, क्योंकि वैल्यू आपस में एक दूसरे को कर रहे हैं तो सर्कुलर रेफरेंस की एरर आती है। तो कई पॉइंट ऑफ टाइम में, कई ऑप्शंस में हम इनको इनेबल भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ इनेबल इटरेटिव कैलकुलेशन करूँ और मैं कहता हूँ कि ये formula पचास बार आपस में कैलकुलेट हो जाए, कोई बात नहीं, स्टार्ट जीरो से हो, ठीक है, तो ये उस केस में आपका रिजल्ट दिखा सकता है। अदरवाइज ये आपका नहीं चलेगा। ये formula मोस्टली साइंटिस्ट वगैरह कभी कभार यूज करते हैं अगर उन्हें करना होता है।
नॉर्मल में आपका कोई यूज नहीं, ठीक है जी। Then जैसा कि मैंने बताया ए वन ये रेफरेंस है, इसको कहते हैं एब्सोल्यूट रेफरेंस, ठीक है जी। एब्सोल्यूट मतलब ये ए वन है तो ए वन ही रहेगा, चाहे मैं यहाँ पे लिखूं तो भी ए वन है, चाहे यहाँ से लिखूं तो भी ए वन है, फिक्स्ड पोजीशन है। Excel में दो तरह के रेफरेंसिंग स्टाइल होते हैं, एक एब्सोल्यूट रेफरेंसिंग, एक रिलेटिव रेफरेंस। रिलेटिव रेफरेंस हमारा ये चलता है, formulas में देखेंगे R one C one reference style, जिसका मतलब होता है row one column one reference style. Row one column one क्यों कहा जाता है? अभी तक आपने देखा यहाँ पे ए बी सी डी लिखा हुआ था कॉलम में, अब ये वन टू थ्री फोर बदल गया। तो एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट था। अब जब मैं यहाँ पे इक्वल टू करके इसको सिलेक्ट करता हूँ तो इसका रेफरेंस दिखाता है R minus five C minus three, ठीक है जी। पर किसी और सेल से अगर करता हूँ तो ये मुझे दिखा रहा है R minus five C minus six, बदल गया रेफरेंस। वहां क्या था माइनस थ्री, या क्या था माइनस सिक्स, तो मतलब उसका रेफरेंस बदल गया। रिलेटिव क्यों कहा जाता है? एब्सोल्यूट मतलब फिक्स्ड है, रिलेटिव मतलब ये सेल के हिसाब से बदलता है। इसका मतलब होता है कि रो माइनस फाइव यानी कि ऊपर जाए, जीरो का मतलब होता है वो खुद one two three four five, तो ये माइनस फाइव है, ठीक है जी, रो माइनस फाइव हुई। Then column के लिए क्या बता रहा है हमें माइनस सिक्स, तो जीरो खुद है one two three four five six, इसलिए अब यहीं से देखेंगे क्योंकि इससे रिलेटेड है, माइनस फाइव वहीं ऊपर जाएगा, minus three zero one two three यहाँ आ रहा है, zero one two three four five यहाँ आ रहा है। तो मतलब रेफरेंसिंग उसकी कॉलिंग पोजीशन से रिलेट हो रही है, ठीक है जी। अभी ये बैक साइड में गए थे, अगर मैं इनको फ्रंट में ले जाऊं, मान लीजिए मैं नीचे ले जाता हूं तो रो प्लस में जाती है, ऊपर ले जाऊंगा तो रो माइनस में जाएगी, कुछ नहीं दिखा रहा है उसका मतलब जीरो होता है, ठीक है जी। उसी सेल को मैंने खुद का रेफरेंस दिया तो जीरो आर सी दिखा रहा है, ठीक है। इसी तरह कॉलम है, आगे बढ़ाएंगे कॉलम को तो ये प्लस में पॉजिटिव में दिखाएगा, पीछे बढ़ाएंगे तो नेगेटिव में दिखाएगा। तो ये एक रेफरेंसिंग स्टाइल है जो आपका Excel में दूसरा यूज होता है। ये रेफरेंसिंग स्टाइल नॉर्मली आपने यूज करते किसी को नहीं देखा होगा, पर वी बी ए में आपका यही रेफरेंसिंग स्टाइल चलता है जिससे आप data का पता लगाते हैं। दूसरा, जब भी मैं formula टाइप करने लगता हूँ, जैसे Vlookup टाइप करना है तो वी दबाया, मेरे पास पूरी लिस्ट आ गई। यहाँ बी से दबाया, Vlookup आ गया।
टैब दबाऊंगा तो ब्रैकेट तक ये formula खुल जाएगा जो भी हाईलाइटेड होगा। ठीक है जी, अपने आप टाइप होगा। अब इसको कहते हैं ऑटो कंप्लीट फीचर। कई बार ये नहीं चलता है तो क्या प्रॉब्लम होती है, formula में जाके formula ऑटो कंप्लीट जो है ये सिलेक्ट नहीं होता है आपका, तो ऑटो कंप्लीट आपके सामने दिखाता नहीं। ठीक है जी। Then कई बार क्या होता है कि अब मान लीजिए मुझे कोई चेक नंबर एंट्री करना है, और चेक नंबर एंट्री करने में आप जानते हैं जैसे कई बार कई चेक नंबर जीरो से स्टार्ट हो जाते हैं, छह डिजिट का है मान लीजिए चेक नंबर, और जीरो से स्टार्ट हो रहा है, double four double zero two four five three ये चेक नंबर है। मैं एंटर करता हूँ तो ये जीरो हट जा रहा है क्योंकि ये नंबर में चेंज कर देता है इसको। अगर मैं चाहता हूँ कि ये टेक्स्ट में रहे, मतलब जीरो लिखा हुआ दिखाए, तो मुझे बताना पड़ेगा कि जो मैं एंट्री कर रहा हूँ वो टेक्स्ट की है। ठीक है जी। तो उसके लिए मोस्टली लोग क्या यूज करते हैं, अपोस्ट्रोफ का साइन यूज करते हैं, अपोस्ट्रोफी एस जो होता है अपोस्ट्रोफ का साइन यूज करते हैं। अब इसके बाद जो भी मैं लिखूंगा तो मैं लिख पाऊंगा। ठीक है जी, डबल जीरो आ गया, बट यहाँ पे एक ग्रीन साइन दिखा रहा है। अब जो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक ये एक्सक्लेमेशन का साइन है और यहाँ पे एक एरो है, इस पर क्लिक किया तो ये मुझे प्रॉब्लम बता रहा है नंबर स्टोर्ड एज टेक्स्ट। अभी मेरे से पूछ रहा है कन्वर्ट टू नंबर, तो कह रहा है कि आपने जो लिखा है वो टेक्स्ट बन गया, आप अगर नंबर में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो या तो इग्नोर एरर कर सकते हैं, कन्वर्ट टू नंबर कर सकते हैं। कन्वर्ट टू नंबर के केस में आगे वाले जीरो गायब हो जाएंगे। बेसिकली ये क्या होता है कि बैकग्राउंड में data चेक होता है कुछ रूल्स, और वो रूल्स आपको formula पे, आप चाहते हैं कि ये मतलब एरर चेकिंग ना हो बैकग्राउंड में, तो अनेबल कर दीजिए, यहाँ से अनचेक कर दीजिए तो एरर चेकिंग नहीं होगी। दूसरा उसका कलर चूज कर सकते हैं, ग्रीन कलर का दिखा रहा था, आप उसका कलर चूज कर सकते हैं कोई भी कलर। ठीक है जी। किस रूल के तहत कर रहा है, अभी जो था वो इस रूल के तहत था, नंबर फॉर्मेटेड एज टेक्स्ट और प्रीसीडेड बाय एन अपोस्ट्रोफी। ठीक है जी। तो यहाँ से आप इनको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। Then उसके बाद और ऑप्शन देखते हैं प्रूफिंग में। प्रूफिंग में क्या होता है कि कई बार आपका, मान लीजिए मैंने यहाँ पे बुक लिखना चाह रहा हूँ, गलत स्पेलिंग डाल दी और यहाँ पे अपर केस में। अब एफ सेवन से आप इनकी स्पेलिंग चेक कर सकते हैं। तो इसने मुझे ये तो बताया कि यहाँ छोटा वाला गलत है, ठीक है मैं समझ गया।
पर इसके बाद इसने कंप्लीट कर दिया। कैपिटल वाले में भी गलत था पर इसने चेक नहीं किया। तो होता क्या है कि अगर मैं कैपिटल वाले के भी एरर चेकिंग करवाना चाहता हूँ इस तरह से, तो यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ये अनचेक्ड होना चाहिए, ignore words in upper case. By default ये चेक रहता है, बाय डिफॉल्ट ये चेक रहता है। अगर मैंने अनचेक कर दिया तो जब मैं इसको सिलेक्ट करके एफ सेवन दबा रहा हूँ तो ये इसका बता रहा है और नेक्स्ट में फिर ये इसका बता रहा है, ठीक है जी। तो ये आपके कंट्रोल में हो जाता है कि वेदर आप करवाना चाहते हैं कि नहीं, छोटी सी सेटिंग है। Then उसके बाद क्या होता है कि कई बार मैं क्या करता हूँ कि यहाँ मैं ब्रैकेट में टी एम लिखना चाह रहा हूँ पर वो चेंज हो गया ट्रेडमार्क के साइन में। इसी तरह अगर आप सी करेंगे, मेरे में चेंज नहीं होगा पर ये आपके में चेंज हो गया कॉपीराइट के साइन में। ब्रैकेट में आर लिखेंगे तो रजिस्टर्ड के साइन में हो जाएगा, मेरे में नहीं होगा अभी फिलहाल, नॉर्मली हो जाता है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, आपको लिखना यही है और बार बार चेंज हो रहा है, ये ऑप्शन होते कहाँ है, ये आपके प्रूफिंग में होते हैं ऑटो करेक्ट, ठीक है। ऑटो करेक्ट ऑप्शन में यहाँ पे एक ऑप्शन है replace text as you type. तो आप देख रहे हैं कि रिप्लेसमेंट आप क्या लिखेंगे और उसका क्या बनने वाला है, ऑटोमेटिक रिप्लेसमेंट हो रही है, ठीक है जी। आप नहीं चाहते कि ऑटोमेटिक रिप्लेसमेंट कुछ देर के लिए ऑफ कर दूं, तो यहाँ से replace text as you type में ओके कर दीजिए, अनचेक करके ओके कर दीजिए, तो कन्वर्ट नहीं होगा, आप उतने टाइम के लिए लिख पाएंगे फ्रीली जो भी लिखना चाहेंगे, ठीक है जी। बट इसी चीज को मैंने कई बार अपनी पावर बना लेता हूँ। मान लीजिए मैं बहुत आलसी बंदा हूँ, बार बार अपना नाम नहीं लिखना चाहता, तो मैं क्या करता हूँ इसके अंदर कुछ ऐड भी कर सकता हूँ, कुछ उनकी डिक्शनरी है, जैसे एस एस दबाया मैंने, संदीप कुमार सिंह का पूरा आ गया। तो ऐसे कुछ word जिसके लिए मैंने कोड word डिजाइन कर दिया है कि उनको डालूं और एंटर करते ही वो अपनी पूरी फॉर्म ले लें, तो वो कोड्स मैं यहाँ पे दे सकता हूँ, ऐड कर सकता हूँ अपने प्रूफिंग के सेगमेंट में ऑटो करेक्ट ऑप्शन में। यहाँ पे बस मुझे टाइप करना है कि क्या लिखना है और किससे रिप्लेस करना है और ऐड कर देना है, ठीक है जी। और क्या होता है इसमें दिक्कत इसी से रिलेटेड, मान लीजिए आप कोई वेब एड्रेस कर रहे हैं, टाइप कर रहे हैं। ये क्या होता है कि mostly web address, email address आपके हाइपरलिंक पे कन्वर्ट हो जाते हैं, और जैसे ही आप इसमें एडिट करना चाहते हैं, माउस लेके जा रहे हैं तो ये क्लिक हो जाते हैं, फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर खुल जाता है, दिक्कत आती है। तो आप चाहते हैं कि कुछ देर के लिए हाइपरलिंक कन्वर्जन जो है ऑफ कर दी जाए, ताकि जो भी एडिट करना है उसके बाद बेशक कन्वर्ट। तो ये भी तो ये भी हमारे प्रूफिंग ऑप्शंस में होती है, ऑटो करेक्ट ऑप्शन में। Auto format as you type ये ऊपर है second option, internet and network path with hyperlink, इसको ऑफ कर दीजिए, आपका कोई भी वेब एड्रेस अब कन्वर्ट नहीं होगा। ठीक है जी, कोई हाइपरलिंक नहीं है, डायरेक्टली जाके एडिट कर सकते हैं। ठीक है, जब आप इन सब ऑप्शंस की प्रैक्टिस कर रहे हो कर रहे हो तो ये ध्यान रखिए कि आप इनको वापस सही जरूर कर दें। अगर आपको याद है, ऑप्शन याद हो गया तो कोई बात नहीं, आप बाद में भी कर पाएंगे। पर मान लीजिए कोई ऐसा ऑप्शन ट्राई किया और आप भूल गए कि कहाँ था, फिर दिक्कत हो जाएगी। ठीक है जी। इसके अलावा अब सेव का ऑप्शन है। सेव के ऑप्शन में बहुत चीजें होती हैं हमारे पास, जैसे कि मैं सेव एज का बटन दबा रहा हूँ, सेव एज के लिए एफ ट्वेल्व शॉर्टकट यूज करता हूँ। अब दिखा रहे हैं कि बाय डिफॉल्ट लोकेशन जो है मेरी डेस्कटॉप दिखा रहा है। ठीक है जी। और जो इसका फॉर्मेट है Excel मैक्रो इनेबल्ड वर्कबुक, ठीक है जी, मोस्टली Excel वर्कबुक सिलेक्टेड होता है, मैक्रो इनेबल्ड वर्कबुक मैंने इसमें ऑटोमेटिकली आ रहा था। तो इन दोनों को डिफॉल्ट पे सेट करने के लिए आप कहाँ से करेंगे कि कोई लोकेशन पर्टिकुलरली आपने सेट करनी है, तो इस सेव का ऑप्शन है जिसमें आप उनका फॉर्मेट, डिफॉल्ट फॉर्मेट यूज करेंगे। और ये डिफॉल्ट फाइल लोकेशन है, यहाँ पे उसका पाथ डाल देंगे तो ये वहां सेव होने लगेगा। ठीक है। उसके अलावा है save auto recover information every ten minute. कई बार क्या होता है कि हमारा कंप्यूटर क्रैश होके वैसे डाउन हो गया, प्रॉपरली शट डाउन नहीं हुआ, पावर ऑफ हो गया, तो जिस फाइल पे आप काम कर रहे थे उसकी एक रिकवरी फाइल बन जाती है। ठीक है जी, रिकवरी फाइल बन जाती है कि जितना भी आपने काम किया है उतने, तो वो रिकवरी फाइल जो होती है उसकी लोकेशन क्या होती है, हालांकि दो हज़ार सात में वो डिलीट हो जाती है। जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे Excel उसको राइट साइड में आता है, अगर आप उसको रिकवर कर लेंगे तो आ जाएगी, नहीं करेंगे फिर बाद में दोबारा नहीं मिलेगी वो आपको। तो ऑटो रिकवर की लोकेशन जो होती है वो इस फाइल लोकेशन पर सेव होता है। ठीक है जी, Excel खोलने से पहले आप देख सकते हैं चाहे तो।
और ये क्या करता है कि दस दस मिनट में फाइल को सेव करता रहता है, इसलिए ऑटो रिकवर में उसकी लास्ट आपने जो किया होता है वो सेव मिलता है आपको, ठीक है। तो अगर ये अनचेक होगा तो ऑटो रिकवरी आपको नहीं मिलेगी, गलती से अनचेक हो गया तो ऑटो रिकवरी आपको दोबारा मिलेगी नहीं, ठीक है जी। दूसरा, जब ये सेव करता है तो कुछ टाइम लेता है। कई बार हम ऐसी फाइलों पे काम करते हैं जो बहुत बड़ी होती हैं और जिनके सेव होने में ही दस से ज़्यादा मिनट ले लेते हैं, और वो दस से ज़्यादा मिनट ले लेते हैं तो ऑटो रिकवर के मुताबिक हर दस मिनट में सेव होना है, तो वो सेव ही होते रहेंगे, हर बार काम नहीं करेंगे, हैंग रहेंगे पूरा। ऐसी फाइलों को जब खोलना है तो आप disable auto recover exception set कर सकते हैं। ये इसको ऑटो रिकवर इस फाइल के लिए अभी काम ना करे ताकि सिस्टम हैंग ना हो। इस तरह से हम कर सकते हैं। बाकी देखते हैं इसमें एडवांस ऑप्शन। एडवांस मोस्टली क्या होता है कि आपका जब आप एंटर दबाते हैं तो डाउन में जाता है कर्सर, टैब दबाते हैं तो आगे जाता है, शिफ्ट टैब दबाते हैं तो पीछे जाता है और शिफ्ट एंटर दबाते हैं तो ऊपर जाता है। बेसिकली दिखाना ये चाह रहा हूँ, एंटर दबाते हैं तो नीचे आता है। तो एंटर दबाते हैं तो कहाँ जाना है वो आप इसमें डिफॉल्ट सेटिंग कई बार बिगड़ जाती है, आप एंटर मार रहे हैं और ऊपर चल रहा है, तो यहाँ से इसकी डायरेक्शन सेट होती है, डाउन राइट अप लेफ्ट, ठीक है जी, जो सेट रहेगा उस हिसाब से। कई लोग डेसिमल्स में बहुत काम करते हैं, ठीक है जी, या ऐसी एरर आ जाती है। इसमें क्या है, automatically insert a decimal point, दो पॉइंट का डेसिमल, क्या है मैं डाल रहा हूँ one zero two four, automatically ये डेसिमल इसमें इंसर्ट कर देगा। तो यूज करते हैं या तो बहुत ज्यादा जो डेसिमल करते हैं वो सेट कर देते हैं कि मैं खाली वो डालता रहूंगा, डॉट डॉट बार बार नहीं दबाऊंगा। या कभी गड़बड़ी से आपके साथ ऐसा हो गया कि आप फिगर डाल रहे हैं वो डेसिमल में कन्वर्ट हो गया, तो उसकी सेटिंग यहाँ से होती है, ठीक है। कई बार क्या होता है कि जैसे ये लिखा हुआ है टेक्स्ट, ड्रैग करने के लिए आपको ये जो ब्लैक डॉट दिख रहा है ना, इस पे जब हम ले जाते हैं तो ये प्लस के साइन में, बोल्ड प्लस के साइन में कन्वर्ट हो जाता है और उसके बाद हम ड्रैग कर पाते हैं कोई भी वैल्यू। कई बार क्या होता है कि ये जो ड्रैगिंग का काला डॉट गायब हो जाता है, कई मैक्रोज ऐसे हैं जो कर जाते हैं। वो क्या होता है, एडवांस में थर्ड ऑप्शन जो है enable fill handle and cell drag and drop, ये ऑफ हो जाता है, तो आपको वो ब्लैक डॉट नहीं मिलता है। ब्लैक डॉट नहीं मिलेगा तो आप ड्रैग कैसे करेंगे, ठीक है जी। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो सबके साथ होती है। तो इसका ऑप्शन आपको एडवांस में जाके मिलेगा।
ठीक है जी। कई बार आपने देखा होगा कि ग्रिड लाइन के कलर किसी और तरह के हैं, बाकी सब ऐसे ही छोटे मोटे हैं, आप उसको वैसे भी देख सकते हैं एडवांस के अंदर, कोई मतलब खास नहीं है, मेन मेन मैं बता रहा हूँ। शो ग्रिड लाइन का, ग्रिड लाइन का कलर अभी बाय डिफॉल्ट ब्लैक या वैसे है, कई बार आपने रेड में देखी होंगे इस तरह से। तो ग्रिड लाइन का कलर यहाँ पे एडवांस में ही आपको मिलेगा। ठीक है। अब देखते हैं कस्टमाइज। formula को वैल्यू में बदलने के लिए पेस्ट स्पेशल करना होता है, तो मैं कॉपी करके पेस्ट स्पेशल करना, बट मैंने पेस्ट एज वैल्यूज का एक शॉर्टकट यहाँ पे लगाना है। इधर अभी जस्टिफाई का है, जस्टिफाई का क्या करता है ये मैं वैसे बाद में बताऊंगा आपको, जस्टिफाई वगैरह कहाँ यूज करते हैं। इसको मैं जस्टिफाई अगर करूँ, मैं इस पर क्लिक करूंगा इस ऑप्शन पे, जस्टिफाई हो गया, मतलब जो मल्टीपल सेल का था वो एक में आ गया। तो बेसिकली ये ऑप्शन यहाँ पे होता है फिल में, ठीक है, ये जस्टिफाई में होता है फिल के अंदर। तो वो ऑप्शन वहां तक कैसे पहुंचा, यहाँ पे कुछ कुछ भी आपको शॉर्टकट फिट करना है तो कैसे करेंगे, जैसे पेस्ट एज वैल्यूज का करना है उसकी जगह, तो यहाँ कस्टमाइज में आप जाके कर सकते हैं। यहाँ पे जो होता है, जैसे जस्टिफाई को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और मुझे चाहिए पेस्ट एज वैल्यूज यहाँ पे, ताकि मैं इधर क्विक access बार में शॉर्टकट यूज कर सकूँ। अगर मैं माउस ज़्यादा चलाता हूँ तो कोई यहाँ पे यूज कर सकूँ। यहाँ पे आपकी सारी कमांड्स हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, किसी बाहरी फाइल से मैक्रो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर मैक्रो होंगे तो आपको सिर्फ यही मिलेंगे जिनको आप क्विक access पे टैग कर पाएंगे, अदरवाइज मैक्रो आपको दिखाएगा नहीं। ठीक है जी। बाकी होम बटन में अब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में है तो पेस्ट एज वैल्यूज पी के सेक्शन में होगा, पेस्ट वैल्यूज ये रहा, ऐड कर दिया। तो यहाँ पे मेरा एक ऑप्शन ऐड हो गया। तो जैसे ये formula है देख रहे हैं, तो इसको कॉपी किया और डायरेक्टली formula हट गया। ठीक है। तो इस तरह से आप क्विक access के ऑप्शन यूज कर सकते हैं, तीन चार पाँच छः सात, बाकी जो रो है इस इसमें आपके और भी ऑप्शन आ जाएंगे यहीं पे, जो और अगले अगर ज्यादा डालते हैं। ठीक है। Then आपके पास है एड इन।
एड-इन्स कब यूज करते हैं, जैसे आपको मैक्रो करना हो, मैक्रो ऐप की कोई फाइल ऐड करनी है, Excel एड-इन्स है, यहाँ से गो में जाएंगे, यहाँ पे कुछ एड-इन्स पहले से दिए हुए हैं, जैसे कि सॉल्वर। सॉल्वर मोस्टली पहले से इंस्टॉल्ड नहीं होता, कई लोग करते हैं इसको यूज, तो यहाँ चेक करेंगे, ओके करेंगे। कोई एडिशनल करना है आपने तो उसको ब्राउज कर सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे एड इन की कोई फाइल है जो मैक्रो वगैरह से वी बी ए से बनाते हैं तो ऐड करा सकते हैं। आपको एडिशनल ऑप्शन ऐड कराने की वो देते हैं, ठीक है, ओके कर देंगे तो data में मेरे सॉल्वर यहाँ आ चुका है, ठीक है जी। एडिशनल फंक्शनैलिटी को किसी को भी यूज करना है तो आप एड-इन्स के जरिए, ठीक है। Then आपका ट्रस्ट सेंटर, कोई मैक्रो की फाइल आई, चलाना चाहता है, मैक्रो ही नहीं चल रहा, तो ट्रस्ट सेंटर क्या होता है, इसकी सिक्योरिटी सेटिंग होती है सारी की सारी। ट्रस्टेड पब्लिशर, ट्रस्टेड पब्लिशर, इनको जाने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये काम नहीं आएगा। एड-इन्स, एड-इन्स आप यूज कर पाए ना कर पाए, ठीक है जी। यहाँ पे require application add-ins to be sign out. ActiveX, ActiveX control आपके होते हैं, जैसे फ्लैश की गेम बना के चला दी किसी ने, वो जो टेक्स्ट आपको कॉम्बो बॉक्स की कंट्रोल्स किसी ने दे दिए आपको, ये वाले, इनको एक्टिव एक्स कंट्रोल कहते हैं। तो कई बार ये ऐसे कंट्रोल आपके नहीं चल रहे हैं तो यहाँ से इनेबल डिसेबल आप कर सकते हैं। ट्रस्ट सेंटर में ट्रस्ट सेंटर सेटिंग चेक कर लीजिए एक्टिव एक्स का, अगर डिसेबल होगा तो नहीं चलेगा, इनेबल होना जरूरी है। इसी तरह मैक्रोज को चलाने के लिए आपके मैक्रो इनेबल होने चाहिए, ठीक है जी। Enable trust access to V B A project object. Message bar, जब ये चीज ब्लॉक होती है तो आपको एक मैसेज देता है कि आपका मैक्रो हैज बीन डिसेबल या ActiveX control has been disabled. कई बार आपकी मैसेज बार ही नहीं आती, तो यहाँ दो ऑप्शन होते हैं, शो मैसेज बार और never show information about block content, ठीक है जी। एक्सटर्नल कंटेंट मतलब कि आप कोई data बाहर से यूज कर रहे हैं, Excel से किसी दूसरी फाइल को access करते हैं या access का डेटाबेस करते हैं, sql का करते हैं, उस केस में आपका इनेबल data कनेक्शन होना चाहिए, ठीक है जी, ठीक है। तो ये कुछ ऑप्शन है जो इसमें सिक्योरिटी सेटिंग्स है जिसको हम करते हैं। रिसोर्सेज में इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है जी। तो सर ये था आपका सेशन Excel कस्टमाइजेशन के बारे में, शॉर्टकट्स एंड कस्टमाइजेशन के बारे में, ठीक है जी।